आज का हमारा वीडियो है कि गमले में हम मनी प्लांट की केयर कैसे करें। हम सभी के घरों में मनी प्लांट होता है और जिसकी ग्रोथ हम सभी काफ़ी अच्छी चाहते हैं। तो अच्छी ग्रोथ के लिए हम मनी प्लांट की केयर कैसे करेंगे, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि फैब से मनी प्लांट की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, उसमें न्यू न्यू पत्तियाँ आती हैं, तो हमें उनमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो वही सब आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये मेरा मनी प्लांट है, दो साल से इसी प्लांटर में लगभग बारह से पंद्रह इंच का ये प्लांटर होगा, इसी में प्लास्टिक के पॉट में लगा हुआ है, जिसकी आप देख रहे हैं कि कितनी हैवी ग्रोथ हो रखी है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, इसकी पत्तियां भी काफ़ी शाइनी हैं। तो मैं इसकी केयर कैसे करती हूँ और किन किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो हमें सबसे पहले ध्यान रखना होता है कि जो भी मनी प्लांट की जो ब्रांचेस होती हैं वो नीचे की तरफ लटक रही होती हैं, इनको हमें नीचे की तरफ नहीं लटकने देना है, इनको हमें ऊपर की साइड की तरफ ले जाना है। तो मनी प्लांट की पत्तियों का साइज़ भी अच्छा रहता है और मनी प्लांट की एक ग्रोथ भी अच्छी होती है और एक सेफ भी हम अच्छे से दे सकते हैं। बहुत ही आसान होता है इनकी ब्रांचेस को ऊपर ले जाना, क्योंकि एक दूसरे में आप इसको सपोर्ट दे के ले जाते हैं। मैंने इसमें कोई भी और एक्स्ट्रा सपोर्ट नहीं दिया है, बस इसी तरीके से मैं इनकी ब्रांचेस को ऊपर करती जाती हूँ, एक दूसरे से इन्हीं को सपोर्ट देती हूँ, जिससे कि काफ़ी अच्छी इसकी सेफ है। मुझे जिधर ले जाना होता है उधर ही इनकी ब्रांचेस कर देती हूँ और एक अच्छी ग्रोथ इनकी होती रहती है। अभी मनी प्लांट में काफ़ी न्यू इनकी ब्रांचेस निकल रही हैं, तो उनको हमें इस तरीके से इनको ऊपर की तरफ ले जाना है, इन्हें नीचे नहीं लटकने देना है, क्योंकि अगर ये नीचे लटकेंगी तो एक तो मनी प्लांट अच्छा नहीं लगता है और उसको कोई सेफ नहीं मिल पाती है और उनकी पत्तियां भी छोटी होती जाती हैं। उसके बाद जब ये न्यू ग्रोथ स्टार्ट होती है तो मनी प्लांट को सबसे ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है और हमें खाद और पानी दोनों की ज़रूरत होती है। हमें उसको पानी भी अच्छे से देना होता है और खाद भी उनको देना होता है। तो इस तरीके से अगर न्यू ग्रोथ हो रही है आपके मनी प्लांट में, अगर हो रही है तो आपको इसमें खाद देना है। आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं या आप इसमें बर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं। तो इससे पहले मैंने इसमें अभी लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया था बर्मी कंपोस्ट को का मिला कर के। तो अभी मैं इसमें कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी, अभी मैं इसमें डीएपी के दाने डालूंगी। और आप देख रहे हैं कि पंद्रह इंच के पॉट में मैं कुछ इस तरीके से सिर्फ इतने से दाने इसमें डालूंगी। आपको पंद्रह से बीस दिन से पहले इसमें खाद नहीं देना है, आपको बीस दिन या महीने में एक दिन आपको इसमें खाद डाल देना है।
तो इस तरीके से मैं इसमें ये डीएपी के दाने डाल दूँगी, क्योंकि जब भी कोई प्लांट अपनी ग्रोथ पर होता है तो उसको खाद की ज़रूरत होती है और गमले में खासकर, क्योंकि ज़मीन में हमें इतनी खाद वगैरह देने की ज़रूरत नहीं होती है जितने की कोई भी प्लांट की केयर हम करते हैं तो उसको गमले में ज़्यादा ज़रूरत होती है। डीएपी के दाने डालने के बाद इसमें मैं पानी डाल दूँगी और आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई भी फर्टिलाइज़र देते हैं अपने प्लांट में तो या तो आप शाम को दीजिए या फिर सुबह, कभी भी तेज़ धूप में आपको कोई फर्टिलाइज़र नहीं देना है। ये सुबह का टाइम था जब मैंने इसमें ये डीएपी के दाने डाले थे, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है और उसके बाद उसमें डाल देना है पानी। मनी प्लांट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है पानी। अगर आप पानी अच्छे से नहीं देंगे तो मनी प्लांट आपका अच्छी ग्रोथ नहीं करेगा। तो इसमें मॉइस्चर बना के रखना है। आपने देखा होगा कि मनी प्लांट की पानी में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है और काफ़ी लंबे समय तक आप उसमें ग्रोथ कर सकते हैं। तो पानी आपको इसमें अभी सुबह शाम थोड़ा-थोड़ा ज़रूर डालना है, जिससे कि उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो। जब प्लांट अच्छी ग्रोथ पर होता है तो उसमें पानी ज़्यादा लगता है। और सबसे ज़रूरी बात आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको इसमें ज़्यादा तेज़ धूप में नहीं रखना है, सिर्फ अच्छी लाइट मिले बस वहाँ रखना है, धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है। सिर्फ अच्छी लाइट आए इसको आपको ऐसी जगह पर रखना है, धूप में तो बिल्कुल नहीं, वरना इसकी पत्तियाँ जल जाएंगी और उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं होगी और पत्तियों में इतनी शाइनिंग भी नहीं होगी। तो फ्रेंड, इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है और आपका मनी प्लांट काफ़ी अच्छी ग्रोथ करेगा और एक ही प्लांटर में काफ़ी लंबे समय तक चलता रहेगा। वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो।